अच्छा, एक और बात, क्योंकि जब भी इस बारे में बात हुई है तो परिवारवाद का एक आरोप लगता है, और इस समय समीकरण ऐसा है कि एक तरफ इंडिया अलायंस है, एक तरफ आपकी पार्टी है, फिर आईएनएलडी और साथ में बसपा है, तो और बीजेपी है, तो कैसे आप इसको देख रहे हैं? क्योंकि एक चार तरफा मुकाबला तो नहीं हो रहा, साथ में आम आदमी पार्टी की प्रेजेंस भी।
जितने ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टी जाएंगी उतना मुकाबला बढ़ेगा और उतना ही मुकाबला रोचक होगा। आज ये कहना ये है ये है, कौन सा किस सेगमेंट में है। आज मैं बात करूं मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में तो यहाँ वीरेंद्र सिंह जी का बेटा लड़ेगा, मैं लड़ूंगा। तीसरे कोई पॉलिटिकल पार्टी का सिंबल आएगा भी, लास्ट टाइम भी आया था, highest vote which were given I think छब्बीस सौ वोट लेके गई थी बीएसपी। तो कॉन्स्टिट्यूएंसी स्पेसिफिक भी ऐसा सकता है। पुंडरी जैसी विधानसभा भी हो सकती है कि पिछले चार या पांच चुनाव हो गए हमेशा निर्दलीय जीतता है। बादशाहपुर जैसी साढ़े चार लाख वोटरों की सीट पे निर्दलीय जीत के आ गया था, जबकि सारी पार्टी धरी की धरी रह गई थी। तो ये कहना कि कौन सी सीट पे होगा, it is too early. चुनाव बनता है आखिरी पाँच दिन, आखिरी पाँच दिन तय करेंगे कि कौन सी पार्टी लीड पे और कौन सी पार्टी बहुमत लेके आगे बढ़ेगी।
आप अपने आप को कहाँ देख रहे हैं सर? आपकी अपनी पार्टी अपने आप को कहाँ देख रही है इस पूरे?
मैं तो मानता हूँ पिछली बार से ज़्यादा नंबर्स हम असेंबली के अंदर विधायकों के लेके जाएंगे।
एक रोड मैप होता है, वो रोड मैप क्या है आपका, इलेक्शन के बाद का या फिर इलेक्शन तक का?
देखिए, हम, हमारी एक कमेटी है जो घोषणा पत्र के ऊपर काम कर रही है। मैं आपको चीज़ें बताने लग जाऊं तो मेरा रोड मैप तो आज पब्लिक हो जाएगा। Let us consolidate और इकट्ठा हम जनता के बीच में आएंगे, एक एक विषय को लेकर आएंगे, एक एक मुद्दे को लेकर आएंगे, चाहे वो महिलाओं की सुरक्षा पे हो, चाहे महिलाओं के उत्थान पे हो, चाहे युवाओं के उत्थान पे हो, चाहे किसान के उत्थान पे हो, चाहे छोटे दुकानदार के लिए योजना बनानी पड़े, हम एक एक विषय लेकर आएंगे।
आपको लगता है कि एक जो कॉन्फिडेंस था पहले अलायंस पार्टनर्स के साथ आपका, वो अब नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है?
देखो, भारतीय जनता पार्टी ने कोई अलायंस पार्टनर छोड़ा है? ये तो पूरे देश में पता है और मुझे नहीं लगता कि ये शिवसेना शिंदे और एनसीपी अजीत पवार भी बचने वाली है। हम तो भुक्तभोगी हैं।
अब आप ये बता दीजिए कि जब इलेक्शन में जाएंगे तो जाहिर सी बात है बहुत वाद विवाद और तर्क कुतर्क होगा। ऐसे में प्रधानमंत्री हमेशा इस बात का कहते हैं कि बहुत मतलब जो परिवारवाद है उसको काफ़ी आगे बढ़ाया है।
फिर मुझे ये बताइए, बीजेपी में राजनाथ सिंह जी भी केंद्र में मंत्री हैं, उनके बेटे एमएलए हैं, प्रेम कुमार धूमल जी के बेटे अनुराग जी हैं। अगर मैं शुरू कर दूं, गोपीनाथ मुंडे के पंकजा मुंडे है, राहुल महाजन, पूनम महाजन, महाजन साहब की डॉटर है। अगर मैं पूरे इंडिया की बात करूं तो बीजेपी में जो परिवार से चुनाव लड़ ले और हिम्मत रखता हो जीतने की, वो तो गंगा नहा ले। और पाँच साल में रीजनल पार्टी इलेक्ट्रोल से जीत के आए तो हम परिवारवाद हो जाए।
आज बीजेपी डिफाइन तो करे इस चीज को। ज्योतिरादित्य सिंधिया जो उनके केंद्र सरकार के मंत्री हैं, उनके पिताजी क्या थे? केंद्र सरकार के मंत्री रहे कांग्रेस के, वो भी कांग्रेस में रहे और अब आ गए। तो क्या वो परिवारवाद नहीं है? प्रधानमंत्री जी हमेशा इस चीज को क्लैरिफाई नहीं कर पाए कि परिवारवाद है क्या। बोलना बहुत आसान है कि इसका बेटा ये, इसका बेटा ये, इसका बेटा ये। अरे मेरे फादर तो जेल में थे, हमें पार्टी से निकाल दिया गया, हमने तो सारी नई शुरुआत करी है 2018 में। क्या हम भी परिवारवाद की डेफिनेशन में आ जाएंगे? हमने तो कोई पुराना सिंबल, पुरानी पार्टी लेकर चलने का काम नहीं किया, मेहनत करी, संघर्ष किया, आज भी कर रहे हैं और कोई आज के लिए नहीं है। हम तो मात्र छह साल पुराना संगठन है, अभी तो 600 साल चलाएंगे, ऐसा बनाकर जाएंगे इसको।
तो सर, दरवाजे खुले हुए हैं पोस्ट इलेक्शन अलायंस के लिए?
बिल्कुल नहीं, आज ये चर्चा का टॉपिक नहीं है। आज हमारा सिर्फ एक ही अनुमान है कि numbers of MLAs Jannayak Janta party के बढ़े और प्रदेश के अंदर हम उसको और बेहतर तरीके से।